चोर ने मेरी घड़ी चुराने की कोशिश की भीड़ में तो तभी मैंने उस साले को लिटा दिया। फिर भीड़ में एक बंदे ने मेरे से पूछा कि भाई तुम ये लाखों की घड़ियां खरीदते क्यों हो? मैंने उसे बताया इन पांच चीजों की वजह से। पहला, एयरप्लेन में ट्रैवल करते वक्त अगर थोड़ा सा कैश भी ले जाएं तो सिक्योरिटी वाले अपनी इन्वेस्टिगेशन करनी स्टार्ट कर देती हैं, लेकिन वहीं पे दस लाख की हाथ में घड़ी बंधी है तो ये पूछते भी नहीं है। दूसरा, अगर मैं अपनी घड़ी को बांध के किसी से मिलता हूँ तो सामने वाला इंसान रिस्पेक्ट देता है, क्योंकि उसको पता है कि मेरी पूरी जिंदगी की कमाई तो ये हाथ में बांध के बैठा है। तीसरा, इन घड़ियों के अंदर फीचर्स बहुत तगड़े तगड़े आते हैं। अब एक घड़ी के अंदर रूलेट है, यानी कि उसमें मैं बैठा बैठा सट्टा लगा सकता हूँ। अब मान लो मेरे को किसी इंसान के साथ में शर्त लगानी है तो मैं उसमें बटन दबाऊंगा, उसकी बॉल घूमेगी और नंबर आ जाएगा, और मुझे जहां पे मैं बैठा हूँ वहां से हिलने की भी जरूरत नहीं है। चौथा, ये पैसा कमा के देती हैं। अब इन वॉचेस को खरीदना तो बहुत सारे लोग चाहते होते हैं, लेकिन ये बेचते सिर्फ सिलेक्टेड लोगों के ही हैं, जिस वजह से वॉचेस बहुत कम होती हैं और इनका रेट इंक्रीज होता है। दस लाख की घड़ी खरीद लेता हूं अगर मैं, तो आने वाले समय में उसका रेट तीस लाख रुपए का हो जाएगा। पांचवा है कस्टमाइजेशन। अगर यार कोई इतनी महंगी घड़ी के पीछे मेरा नाम लिख के दे रहा है तो भाई मैं क्यों ना खरीदूंगा।